Hello friend, popular TV serial Gumm Hai Kisi Ke Pyaar में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि ईशान की केबिन में आकर सभी ने मांगा अपना हक तो वहीं सभी की बातें सुन के उड़े ईशान के होश। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अश्मिता सभी के पास जाएगी और उसे अपनी बेटी की तरह ये समझाते हुए नज़र आने वाली है कि सभी बड़ा ईशान बहुत ही अच्छा लड़का है, उसके अंदर पूरी क्वालिटी है जो एक लड़की को चाहिए होती है अपने परफेक्ट पार्टनर में। अगर तू मुझे अपना मानती है तो मेरी बात मानकर एक बार अपने और ईशान के रिश्ते को एक मौका दे के तो देख। तो वहीं सभी अस्मिता की बातों को नोटिस करती है और ईशान के साथ बिताए पलों को याद करने लग जाती है। जहाँ दूसरी तरफ़ दूरवा का साहिब और रीवा के साथ बैठकर इस बात से खुश हो रही होती है कि सभी इस घर से चली जाएगी जब उसकी ताई को होश आ जाएगा। दूरवा भगवान से प्रार्थना करती है कि वो दिन जल्द आए। तो वही राव साहेब भी वहाँ आ जाते हैं और साफ साफ कह देते हैं कि सभी इस घर से कहीं नहीं जाएगी, अगर वो जाएगी तो सिर्फ अपनी अर्थी पर, क्योंकि वो इस घर की बहू है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ राव साहेब ईशान को अपने पास बुलाते हैं और कहते हैं कि तूने अपनी शादी अपनी मर्ज़ी से की थी और जिसे ना चाहते हुए भी हमें एक्सेप्ट करनी पड़ी है, लेकिन अब तेरी मनमानी और नहीं चलेगी। अब जब हम जो कहेंगे तुझे वही करना होगा। सभी तेरी पत्नी है और वही रहेगी और उसे भी ये बात अच्छे से समझा देना और उसके पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ सभी ईशान के केबिन में जाती है और कहते हुए नजर आती है कि ईशान सर, मुझे आपसे कुछ पर्सनल बात करनी है। तो वहीं रीवा भी वहाँ आ जाती है, जिसे देख के सभी रीवा को उसके कंगन वापस कर देती है। जहाँ रीवा ईशान को समझाती है कि वो सभी को टाइम दे उसकी फैमिली के साथ एडजस्ट होने में, उसे ऐसे सभी को इग्नोर नहीं करना चाहिए, उसे उससे बात करनी चाहिए। तो वहीं ईशान रीवा की बात मान के सभी के पास जाता है और उसे बात करने की कोशिश करता है, जहां सभी ईशान से कहती है कि सर मैं आपकी फैमिली की रेस्पेक्ट करूंगी और उनकी बातों को मानूंगी, बस प्लीज़ मेरे आईपीएस सपने के बीच में वो कोई रुकावट ना खड़ी करें। मैं आपके साथ अपने रिश्ते को ज़िंदगी भर निभाने के लिए तैयार हूँ, पर वारिस देने की बात रही तो वो मैं पूरी नहीं कर सकती, क्योंकि मेरा सपना ही मेरी ज़िंदगी में सबसे बड़ी प्रायोरिटी है। तो वही दोस्तों, सभी के फैसले से ईशान को हो जाएगा काफ़ी ज़्यादा खुश और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।